बहें की बीमारी जिसको होती है उसको ऐसा लगता है कि सच्छ मुझ वह हो रहा है वह घटीत हो रहा है वह व्यक्टिका उसके उपर विश्वास होता है और उस मतबिक वह अपना बढ़ताओ भी करते रहता है आज में बताने मालों आपको बहम की बिमारी के बारे में आईए हमारे चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर दीपक ग्रेकर में मनुविकार सेक्स रोग सम्मों दता वैसन मुक्ति तग्यों महाराष्ट में अकोला नागपूर मॉंबई पुने यहां हमारे हॉस्पिटल से और यहां मनुविकार दता वैसनी लोगों का इलाश करते हैं हमारे पास में जो पेशेन आते उसके बारे में मैं केस्टरी आपको बता रहा हूँ यह एक लेडी है प्रोफेशनल सिक्रिसी के तौर पे मैं आपको कुछ नाम बता सकता नहीं उनका मैं आपको अडियो बताऊंगा सुनाऊंगा तो उनको यह प्रॉबजम है और उनकी एज 40 एस की है और उनको अभी तक मेरे पास में दो तीन बार लाया गया और उनको यह वह होता है कि उनके करीब के जो लोग है उनके देवर जो है और कोई रिलेटिव जो है उन्हो जो भी कर रहे है उनको समझ में आता है वो उनके घर में चोरी करते है कपड़े ले जाते कपड़े चोरी करते है रहते ऊपर उनके घर में घुशते है ताला तोड़ते है और फिर कपड़े चोटे कर लेंगे बड़े कपड़े होंगे तो काट देंगे कपड़े पैसे चु कर दिया हुआ तो वह गेम और उनका पक्का विश्वास है और अब यह प्राबलेम और यह परप्रप्राइब है यह लोग रहे थे बागी अंके एक्डम ठीक रहत सिर्फ वो पक्का जो है थोट इमाग में बैठा रहाता है विचार कि यह ऐसा ही है लोग अपने खिलाफ है लोग अपने लिए कुछ तो भी कर रहे हैं अपने बारे में लोग बात कर रहे हैं तो चले आईए उनका वीडियो जो मैंने निकाल रहा था मगर आपको सिर्फ ओड कुछते हैं जो हमारे तरफ इलाज कर रहे है कि वह एक्चुली वहां क्या हो रहा है आपको क्या एक्सपिरियंस आ रहा है आपको क्या लग रहा है उसके बारे में आपका क्या कहना है कि आपको जो तकलिफ हो रही उसके बारे में क्या कहना है जरा बताईए जी आप दोस्त थाई तीन साल पहले से बहुत मतलब समझ में आगया कि घर में audio video system लगाया audio visual aids लगे है ज़से पर कें मैं यहां मैं या वाइब कर द से तरह दो वाय का में भी स्टेम वहां और audio system भी लगा है और रायगड में भी लगा है और जहां हम रह रहे है भानु प्रतापुर में वहां पर भी कीचन में उपर लगा है audio video पूरा दोनों camera लगा है वो आना तोरेज इलीगल है और government के तरफ से अगर कोई बात करते है मुझसे तो वो authorized भी हो जाएगा क्यूंकि प बस डाउट मेरा वही photo studio वाला देवर है उसी पर पूरा पूरा 7% डाउट उसी पर है और किसले लगा क्यूं लगा है वो तो वैसी बहुत ज़्यादा पर परेशान कर रहा हम लोग को बहुत सारी बातों पर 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 जा रहा है तो डाउट पूरा पूरा उसी क्यूं करता है प्लैश चमकता है तो फोटो भी किषते हैं तो समझ में आ जाता है की video camera भी audio भी है बात भी करते हैं आपको समझ में आता है दिखता नहीं है camera है करके तो उसने क्यों किया ऐसा क्या तारण? वह सामने वाले ग्रील के वरांडे के भी लाए में और वैसे ही वह जबरदस्ती हग भी जताना चाहता है किसी भी बातों पर चीजों पर आपने पॉलिस कंप्लेंट नहीं किया है फिर? क्योंकि मुझे उसी कैमेरा से जो मैं बोल दियूं कि गवर्मेंट का भी हो गया है कैमेरा क्योंकि बाबा जो ससूर है जब उनकी डेट हुई तब बोले है पॉलिस स्टेशन से ही बोले कि हम पॉलिस स्टेशन से बात कर रहे है और इन्वेस्टिगेशन हो रहे है और बाबा ही कंप्लेंट करके गए हुए है करके तब इसलिए पॉलिस स्टेशन से मतलब मैं घर से ह बन जिरो जिरो गोलती हूँ जो भी कंप्लेंड करनी रहती है और कंप्लेंड हो भी रहे हैं और रमेश बाटकर सर भी बात करते हैं शिवाजी साटम सर भी बात करते हैं जबनेवाद आपको आपका अपने से बताया हो आपकी तकलीफ मैं समझसकता हूँ कि आपको जो तकलीफ हो रहे है उसकी वज़े से ठीक है न? तो हम आपको मिलेंगे बाद में फिर्टेंक यू बड़ी मुच्छ बाकी जो पाते हैं चाबिया तो वो मांगते ही रहता है हक से और साथ साथ में ATM कार्ड भी चुराता भी है हक से मांगता भी है पैसे रुपए भी हक से मांगता भी है चुराता भी है रखे वे तुरन-तुरन समझ में आ जाता है कि निकल निकाल लिए गया है करके जैसे ही नह पहुआ हैं दाग लगा कि रखते हैं चोटे कर के लगते हैं कपड़े की पहने को नहीं मिले टाइम पर ऊपर रहते हैं उनलोग हम लोग कर नीचे भी लाएं हां गुसते हैं बीना हां बीना पूछे बिना बता है चाबीया डुप्लिकेट बना बना कर और घर भी पूरा आस् रहे यह टाइम पर सामान सब थीक थेंक्व थैंक्व वेरिमक्ष धन्यवाथ इनका बाकी सब्सक्राइल मतलब काम करना ना धोना खाना पिना सब्सक्राइब गर यह सिर्फ एक टॉपिक लिया उनका तो उनका लगता है कि यह हमारी खिलाफ है यह यह कभी-कभी बढ़का नो के बारे में लोग बाच्चित कर रहे हैं या फिर कोई आके हमको पकड़ ले जाएंगा हमारा नाश करने वाला है हमारे लोग खिलाफ है पुलीस पकड़ लेंगी और यह भेहम रहते रहता है उनको एक्चुली रहते हैं इलाज की जर्रत यह पैरनेर्ड स्कीजोफ्रेनिया या पैरनेर्ड साइकोसीज करके कहा जाता है इसको इसके लिए दवाईयां हैं और दवाईयां समझे वो लिता नहीं है पेशेंट तो फिर उसको इलाज मतलब इलाज करना वो जरूरी है उसको जान बुचके फिर भरती करो या फिर डॉक्टर ने सर्डिफाय करके भी नया रॉत के यहां मैंटल हेल केर एक्ट आया हुबा है उसके मुताबिग फिर उसकी एक रूडिशल एक सर्डिफिकेट लेना मैजिस्टे का इलाज करना जरूरी है, काम पदा तो उसको शॉक होता है दोह्inkो पुरे अच्छे हो जाते है जांए एक एक साल तक continuous लेना जरूरी है उसके बाद में अच्छा होने के बाद में भी ताकि दबाई लेते नहीं है यह तो फिर ऐसी बीमारी हो सकती है तो ऐसे काफी सारे लोग है जिनको हम बहम है उनको ऐसा करके छोड़ देते हैं नहीं वह नहीं बहम माला आदमी है वह नहीं जरा त यह जरा तो आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब करो लाइक करो और वेल का चिनन जो आता है उसके उपर क्लिक करो ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली बार आजाएगा थैंक्यू फोर वचिंग झाल